मुन्डेंस कैपे दोस्तों अब हम यहां पे डिनर करने के लिए जा रहे हैं तो मैं आपको पूरा इखाता हूं कैसा है यहां पे देखिए यहां पे आज का मेनू मुन्डेंस कैपे जाचे का अच्टा सुपती तो मैं फश्टा सबस्की मँड़िश वाथ यहां प्रेखिए यहां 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 यहांऻ़िए आपको आपको बत्चा रहता है यहां यहां पड़़्श्या तो फिनती आप देख सकते हो हमने सिजलर यहां पर मंगाया हुआ है यहां की एक स्पेस्यालिटी है मैं आपको बता दूँ यह है शाक्षु का इसराइली डिस साथ में ये पिटा बेड यह जो सलाड आता है इसराइली सलाड एक प्रकार का क्रीम रहता है हमस टाइप हमस नहीं लेकिन हम जैसा अभी हम किंग फलाफल रिश्टोरेंट में आये हुए है फलाफल खाने के लिए आप देख सकते हो एक्चुली यहां पर कसोल में मॉर्निंग लेट होती है इनकी लोग रात को लेट नाइक तक पाटी करते हैं और सुबह में नॉर्मली साड़ा बारा बज़े के है कि फलाफल प्लेट एट की फलाफल यह जो में होता है वह फलाफल फ्रेंच फ्राइब हमस यह कुछा है देंग जैसा शलाट और लाफा इसको बोलते है पुरा रूती लेकिन वह लाफा जैसा कोई पूलते है उपल के में रोड में ही मौल रोड पे यह इसले है यहां पे हमने फलाफल खाया आप जरूर आईए यहां पे फलाफल खाने के लिए जर्मन ब्रेकरी में हम अभी अलग अलग प्रकार की केक खाने के लिए आया हुए और देखते हैं कि एपल स्क्रूडल, बनाइना मफील, एपल पाई, लेमन केक अभी हम नमस्ते दाबा आया हुआ है, यहां पर हम ब्रेकफास करेंगे, यहां पर अंडे की आइटम और पराठा, ओमलेट, डाल मखनी बहुत ही फेमस है, एक यहां पर एक पराठा बहुत फेमस होता है, जो जो लोग एक खाते है, वो यहां पर ज़रूर प्राइट अभी हम न्यूबोच सामी कैफे में आये हुए, यह अंटी जी है, जो हमें खाना कहिलाएगी, जो अभी बीजी है, पिटा बेट बनाने में, तो यह देख लीजी आप, यहां पर आप सिसनल खाएंगे, जीवा विथ मस्रूम ओलिव, मैं आपको दिखाता हूँ, डिश्ट स्निसजल, इस हमस, विंक्स, ब्रेट, प्रेंच वाई, सलाड, यह लाफा है, मस्रूम ओलिव, प्यॉर वेज आइटम है, बले जैसा भी दिख रहा है, लेकिन यह जरूर खाना चाहिए, न्यू गोज, सामी, भोजनाले में आईए, मॉल रोड कसोल, और यह अंटीज है, जो यहां की कूख है, आप देखिए, इन से कॉंटेक्ट कीजिए, शंबू मॉमो सेंटर, मॉल रोल पे, यहां पे जरूर खाईए, वेज मॉमो या फिर आप जो भी आपका, याना की वेज नॉन्वेज जो भी प्रेफरेंस है, वेज मॉमो यहां का ब है, बहुत ही बढ़िया है, इनके ओनर है, यह अभी हम पंचतारा में जा रहे है, उनकी रहने के लिए होटल भी है, और यहां पे लाव यूजिक शलता है, डिनर, लंच, यहां पे डिनर बहुत ही बढ़िया है, अब देख सकते हो, यह सूला का बॉटल, फैमस सूला ब्रा यह जएक साइस भी है, यह पूल टेबल है, यह अब जख सकते हो, झाल झाल रुद्राक्स फूट जंक्शन यहां पे आप जरूर आईए डिनर के टाइम पे यहां का एंबियंस एकदम पार्टी एंबियंस है डार्क और एकदम हैपनिंग प्लेस खाना भी यहां का अच्छा है इसराइली चाइनीज आप कुछ भी यहां पे ट्राइ कर सकते हो जरूर आ प्राइड में ऊपन रेस्टोरेंट है अब जेक्सेप्ते हो सब सहलानियों बाखे हुए यहां पे वेज़ लेटर हो गया बाकी सब बहुत बढ़िया आज हम वापिस एवर्गिन कैफे में आये हुए है क्योंकि यहां से जो व्यू है वो बहुत ही बढ़िया है जो रेस्टोरेंट में पिछे ओपन एरिया जो यहां से आप देख सकते हो देखिए कितना बढ़िया इसका व्यू है आप डे टाइम में यहां पर जरूर आईए हम साक्षुका खाने यहां पर आये साक्षुका में यहां पर टेस्ट अच्छा लगा मुझे वसी बेखी इश्यू था कि पीटा बेड़ यहां पर नहीं है तो आपको रोटी के सद खाना पड़ेगा मैं प्रीफ जराना भी अच्छा है चाइनीग और इसरालियन और लोकेशन यहां का खाने से भी बहतर है आप देख सकते हो यह ओपन जो पिछे का जो शीटिंग एडिया है कि कित्मी बढ़िया धूप और क्या बढ़िया लोकेशन है इंड्बर सीटिंग बी काफी बढ़िया है खाना काफी अच्छा था, एम्बियंस के साथ काफी अच्छा था, एम्बियंस के साथ